और क्या लगता है लड़की की भी साजिश हो सकती है?
बिल्कुल हो सकती है। अब जैसे इसकी दादी बता रही है तो दादी को जब पता था कि इसकी लड़की गंदी है, ख़राब है, ऐसे करती है, तो फिर धंधा करने के लिए रखी थी, रखी क्यों थी इसको?
जी।
क्योंकि सारे बहुत सारे लड़कियां हैं, जब ऐसे करती है तो माँ बाप शादी कर देते हैं उसका है।
अभी हम मौजूद हैं sahebganj में और उन्हीं के चाची हैं, ये अभिषेक के चाची हैं और sahebganj में इस वक्त हम मौजूद हैं और इनसे ही जानते हैं कि आखिर उस रात क्या हुआ था अनुष्का और अभिषेक के बीच में, और ये चाची यहाँ पे थी क्या?
जी, हम घर पे ही थे।
क्या कुछ पता चला आपको?
हमको सुबेरे में पता चला, शाम को जाते हुए आठ बजे के करीब में हम बैठे थे दूरा पे, तो देखे अभिषेक जा रहे थे अपने भतीजे के साथ भोज खाने, तो शादी था तो जा रहे थे, वो हम देखे थे।
हाँ। हाँ। हाँ।
फिर सुबह में साढ़े नौ बजे जब हाला हुआ, हमारे पास भी फ़ोन आया कि बाइक लगा हुआ है, तब हमको पता चला कि अभिषेक घर पे नहीं आया रात।
हाँ। हाँ।
तो पता चला कि हाँ अभिषेक नहीं आया है। फिर बड़े वाले गए वहाँ पे, बाइक लगा हुआ था, अभिषेक का पता नहीं था।
हाँ।
फिर उसके बाद में बोले कि बाइक लॉक था, तो फ़ोन किए अपने भाई को, बोले कि ठीक है घर में से ताला तोड़ के दूसरी वाली चाबी ले जाओ।
हाँ।
तो बड़े वाले चले आया, कुछ लोगों को बोले कि आप लोग ढूंढिए अभिषेक कहाँ है, कहीं आसपास में होगा।
हाँ। हाँ।
तो उसके बाद में घर पे आए, तब तक वहाँ से फ़ोन आ गया कि अभिषेक का लाश मिला है।
हाँ।
तो नहर में काट के फेंक दिया था। फिर लाश मिला है, फिर बड़े वाले यहाँ से गए, सब लोग गए वहाँ पे, फिर वहाँ पे पुलिस उलिस गई। फिर वो तब तक ये लड़की बारह एक बजे के करीब में हमारे दरवाजे के सामने।
हम्म। वहाँ तक कुछ पता नहीं था कि कौन किया है हत्या या क्या कुछ हुआ है।
नहीं, तब तक हम लोगों को कुछ भी पता नहीं था, क्योंकि बच्चे यहाँ रहते नहीं थे।
हाँ।
जो कहे कि किसी से दुश्मनी था या उनके मम्मी पापा का दुश्मनी था, तो ऐसा ये लोग तो घर पे रहते नहीं।
हाँ।
हमारे घर में कोई भी जेंट्स एक बड़े वाले के सिवा कोई नहीं होता है।
हाँ। हाँ।
अब बड़े वाले भी अपने काम में ही रहते हैं, वो भी किसी से झगड़ा उगड़ा नहीं करते। तो हम लोगों को कुछ, कुछ पता नहीं था कि हम लोगों को और ज़्यादा टेंशन हो रहा था कि कौन मार दिया, क्यों मार दिया, क्योंकि अगर चोर मारेगा तो बाइक छोड़ कर नहीं जाएगा।
हाँ। हाँ, नहीं सही बात।
सवाल तो बहुत सारे थे पर जवाब कोई नहीं था।
हाँ।
लेकिन तब तक ये लड़की दूरा के सामने दिखाई दिया, तो वो बोली कि ऐसे भी ये कोचिंग वोचिंग जाती थी तो उतना हमको नहीं थी था।
हाँ हाँ।
हमारी ननद बोली कि हमारे घर के पीछे इसकी घर है, इसके घर के पीछे बउआ को मार दिया है, इससे पूछते इसको कुछ पता होगा।
हम्म। हम्म।
तो वो जब बोली तो हम बोले ठीक है पूछिए। तो इसको जब वो बोला करके बोली कि बताइए ना हमारे बउआ को मार दिया, आपको कुछ पता है?
हाँ।
तो ये बेहोश होकर गिर गई। हाँ हाँ, manjli बेहोश होकर गिर गई।
लड़की अंज अथी manjli.
तो पानी वानी हम लोग पिलाए, हम सोचे बच्ची है तो कुछ देखी होगी, डर गई होगी।
हम्म।
फिर हम बोले बताओ हम बताओ, तुमको टेंशन नहीं, हम लोग कुछ नहीं बताएंगे, तुमको बता दो कुछ अगर पता है तो।
हाँ।
तो बोल रही है कि हमारे भैया ने अभिषेक को काट दिया, हमारे और अभिषेक के बीच में ये प्रेम प्रसंग चल रहा था।
हम्म। प्रेम प्रसंग।
तो हम अब हमको तो अजीब हो गया कि हमको कुछ पता ही नहीं था ये सब के बारे में।
हाँ हाँ।
तो हम बोले कि तुमको तुम ऐसे काट दिया उस समय नहीं आई? तो बोले कि नहीं हमको घर में बंद कर दिया था कि अभिषेक बोला था कि अगर हमको कुछ हो जाता है तो जा करके तुम वहाँ पे गवाही देना।
हाँ।
हम बोले कि ठीक है, फिर हम भी फ़ोन किए घर वाले को, बोले कि यहाँ पे प्रशासन है तो लेके आइए, यहाँ पे लड़की आई है, ऐसे ऐसे बता रही है, इसका भाई काटा है।
हम्म हाँ।
फिर वहाँ जो हमारे गांव वाले थे सारे यहाँ पे आ गए, प्रशासन भी आई, फिर पूछा प्रशासन एक बार नहीं तीन बार, उस दिन तीन बार पूछे, पूछताछ किए, फिर इसको यहीं पे रख कर चले गए।
हम्म। पूछा हाँ। हम्म।
हाँ, और लड़की को यहीं पे रख कर चले गए।
लड़की को क्या लगता है लड़की के गलती से आपके जो बेटे हैं उनकी जान गई है?
हाँ, तो अब आप
या कर्ज की वजह से?
देखिए, लड़की की वजह से, अगर लड़की बता रही उस हिसाब से तो लड़की की वजह से गई है, नहीं जो हमें लग रहा है, जैसे हम अब हम अपने बच्चे को जानते हैं उस हिसाब से हमें नहीं लगता कि वो लड़की के पीछे उसका जान गया है।
जी। जी। जी।
जी, को अब इसको ये मोहरा हो सकती है, लेकिन हमारे बच्चे का जान तो इसका भाई और भी कारण से लिया है, जहाँ तक हमको लगता है, क्योंकि खाली इसके भाई काट नहीं सकता उसको, क्योंकि हमारे बच्चे आपके तरह थे, तो फिर आपको काटने के लिए कम से कम तीन आदमी होना चाहिए ना।
जी। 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 जी जी।
तो इसका एक बारह तेरह साल का भाई था, एक इक्कीस बीस था, अब इक्कीस बीस का हमारा बेटा भी था, तो फिर वो कैसे मार सकता है उसको, क्योंकि हाथापाई होता, दो जने ये भी थे, दो जने वो भी थे, तो ऐसा नहीं था, उसको और लोगों ने मिल के मारा है।
जी। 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 और क्या लगता है लड़की की भी साजिश हो सकती है?
बिल्कुल हो सकती है। अब जैसे इसकी दादी बता रही है, तो दादी को जब पता था कि इसकी लड़की गंदी है, ख़राब है, ऐसे करती है, तो फिर धंधा करने के लिए रखी थी, रखी क्यों थी इसको?
जी।
क्योंकि सारे बहुत सारे लड़कियां हैं, जब ऐसे करती है तो माँ बाप शादी कर देते हैं उसका, है नहीं तो उसको कंट्रोल में करके रखते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
फिर इसको कैसे फ्रीडम दे रखी थी, जो मर्जी आए जो मर्जी करो, जैसे मर्जी वैसे, जंगल में घर है, देख ही रहे हैं, हमने कुछ झूठ तो नहीं कहा है।
हाँ। हाँ। नहीं।
और उसके बाद हमारा बच्चा गया तो उसको काट दिया, जब दो चार लड़का से बतुआता था फिर उन लोगों का कत्ल क्यों नहीं हुआ, इसका कत्ल क्यों नहीं हुआ?
हाँ।
भाई इतना ही सनगर था तो फिर इसको क्यों नहीं काट दिया सब?
हाँ।
अच्छा बताइए, चार लड़कों को काटने से अच्छा है कि एक लड़की को काट दो?
हाँ हाँ।
है? जब इसकी दादी बोले कि चार लड़के से बात करती थी, तो ये चारों लड़के को काटेगा इसका भाई, एक लड़की को नहीं काट सकता। इतनी प्यारी उसकी बहन है, और इतनी प्यारी है इसलिए भाग के यहाँ है।
हाँ। और हर समय लड़कों की जान जा रही है प्रेम प्रसंग के भी चक्कर में।
हाँ, तो बेहुदा लड़के बनते हैं तो जाएंगे ही ना।
हाँ।
अगर मान लीजिए इस तरह का कांड होता है, वह जाना ही नहीं चाहिए ना।
हाँ हाँ।
अगर मान लीजिए हमारे अभिषेक तो है नहीं दुनिया में कि बताएंगे कि वो गए थे नहीं गए थे, कि उनको ज़बरदस्ती कत्ल कर दिया गया, हमको नहीं पता है।
हाँ।
लेकिन हाँ, अगर इस तरह का काम हो रहा है, वहाँ लड़के को सोच समझ के करना चाहिए, ऐसे गंदे काम नहीं करना चाहिए। नहीं तो माँ बाप तो एक तो खुद जान से जाते हैं, दूसरे ये केस मुकदमा में लसार के चल जाते, तीसरे मुँह दिखाने के लायक नहीं होते।
हाँ। और माँ बाप रोड पे आए या कहाँ जाए ये सब उनके दिमाग में नहीं रहता है।
अब बताइए कि अब मम्मी इनकी कितनी तकलीफ से पाली है वो हम देखे हैं, आप नहीं देखे, लेकिन हम तो देखे हैं ना।
हाँ हाँ।
आज इतना तकलीफ होता है कि बताइए कि छोटी सी चीज़ के लिए आज बताइए अभिषेक चला गया, इक्कीस बीस साल में कितना आदमी कर्जा पैसा करके निमन बजाय पढ़ाई लिखाई खाना पीना सब कुछ आज चला गया, बेचारी को क्या ज़िंदगी रह गया बताइए आप, कैसे जिएगी वो, पूरी ज़िंदगी उसके लिए रोएगी, और वो किसी और के लिए अपना जान दे दिया।
हाँ सही बात। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
तो हम नहीं चाहते कि कोई भी, भी बच्चे ऐसे कर ऐसे काम करे।
आजकल के युवा पीढ़ी के लिए क्या कहना चाहिएगा?
यही कहना चाहेंगे कि अभिषेक को देख करके कम से कम सीख ले लो और जिस तरह आदमी जहर से दूर रहता है उसी तरह लड़कियाँ लड़कों से दूर रहे और लड़कों लड़कियों से दूर रहे, क्योंकि इस तरह नहीं होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
हर माँ बाप लड़का हो लड़की हो सब कोई अपने बच्चे को अच्छा ही संस्कार देते हैं, अच्छे से ही पालते हैं, पर इस तरह का जब करके चले जाते हैं ना तो खुद माँ बाप, अभिषेक ठीक है चला भी गया है तब भी हम लोगों को क्या शर्म नहीं आती, सवाल नहीं उठती हम पे, हम किससे पूछेंगे, क्योंकि वो तो दुनिया में है नहीं।
जी। आती है, हाँ, उड़ती है। जी।
तो इतनी तकलीफ हो रही है कि हम किससे बताएंगे, बता भी नहीं सकते। तो हम चाहते हैं कि बच्चे ऐसे ना करें, माँ बाप को इतना तकलीफ ना दें।
अच्छा, ऐसे बोल रही थी कि जो manjli है अनुष्का की हम लोग तीस को भागने वाले थे, ऐसा कुछ था।
नहीं, तीस को बच्चे चिवड़ा उड़ा बदल कर लाए थे, जैसे जानते हैं कि सनेश यहाँ से बाहर जाता है, तो हमारी जयधी जो इनकी बहन है अभिषेक की, उसकी शादी में नहीं, उसका उसका प्लान वही जाने, हम लोगों को नहीं पता था।
हाँ। नहीं नहीं, वो बोल रही थी कि हम दोनों आदमी प्लान किए थे कि भागने के। हाँ।
हमारे घर में जो हुआ था वो हम आपको बताएंगे।
हाँ।
अभिषेक उसी दिन चिवड़ा बदल के लाया था, उसको तीस तारीख को अपने बहन के लिए और मम्मी पापा के लिए भी यहाँ से चिवड़ा लेकर जाना था।
जी जी।
बाकी जो खेतों में धान हुआ था ना वो सारा बेच दिया गया।
जी जी।
और उनके पापा मम्मी बोले कि तुम इतना चिवड़ा बदल के ले आना यहाँ पे और दीदी के पास भी थोड़ा दे आना, तो वो उसके लिए तैयार था। हम लोग तीस तारीख को बाहर जाने वाला था।
अच्छा, ये एक बात बताइए, ये जो अ, manjli है, इनको आप लोग कब तक रखिएगा?
ये तो आप कानून से पूछे तो ही ज़्यादा बेहतर होगा। हाँ, प्रशासन से पूछिए कि अंजलि उनके घर कब तक रहेगी, क्योंकि हम तो कुछ बता नहीं सकते, हम तो उनके हिसाब से ही चलते हैं ना, अपने हिसाब से कानून नहीं बना सकते।
प्रशासन लाकर रखा है। जी। जी जी।
तो हम वो रखे हैं, हम रखे हैं, वो कह देंगे आज वो अपना लेके जाए, हम हमको उससे कोई मतलब नहीं है।
देखिए, इनमें जो भी दोषी हो उन पे कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई करे और गिरफ्तार करे। और अगर ये अनुष्का दोषी है या जो भी दोषी हो, अब मर्डर तो नहीं करना चाहिए किसी का, अगर पकड़ा भी गए या इनका भी दोष हो, लेकिन मर्डर करना, ये कानून को अपने हाथ में लेना, ये कहाँ तक सही है? आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। देखते रहिए, शेयर करते रहिए। धन्यवाद।